स्वागया था आपके अपने यूटूब चैनल हैल सेवन में जैसा कि आप देख रहे हैं कि गर्मियों का टंप्रिक्चर इस समय बहुत हाई है और ऐसे में चोटे बच्चे होते उनका सर्वाइब करना बहुत मुस्किल हो जाता है आप देखते हैं कि गर्मियों के सीजर में थे खूटे बहुत ही जाता बिमार पड़ते हैं क्या होता है कि जो चोटे बच्चे जो नगे मिन बच्चे ओते नौचास वहाण होते हैं चे मेनी तक की बच्चे होते हैं उन्हें च्ट्रोल कर लेते हैं भाहर नहीं जाना है अंदर हम रख लेते तंड दूल यह बहुते ह करने की जरूरत है क्योंकि गर्मी में सबसे ज्यादा जो देखने को मिलता है वह बच्च बुखार obtal C है साथी साथ आप देखिंगे बच्चे का बार बार पेट खराब हो जाएगा उसके साथ बच्ची की जो बोडी होगी और बच्ची के चमड़ी होगा जो इसकीन होगा वह सूखने देखते हूं कि यह समस्या बहुत ही जादा देखने को मिलती है इस समस्या के लिए मैं आज दो घरे लू उपचार बताने वाले हैं अगर आप उसे वास्तों में अपलाई करेंगे अपने बच्चे पर तो आप देखेंगे कि अगर बच्चे को किसी भी प्रकार का कितना भी तेज तरार वाला लू हो चाहिए वो बच्चा घर से बाहर निकल के कही मारकेट में गया हो याँए 20 किलुटर दूर वो बच्चा बाइक कि या हो लू लग गया हो या घर के बाहर खेल रहा हो तो समझ लीजिए कि वो चुटकियों में दूर हो जाएगा बच्चे आपका स्वस्त और मस्त और ठीक हो जाएगा तो फ्रेंड्स यह वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपर्टेन्ट होडने वाला वीडियो को अप लश्ट तक देखिएगा हम स्टार्ट करते हैं सब से पहले हम देखेंगे नहीं है तो मिक्सी में भुमा लिए लागना करके बच्ची का आटालूर में छोप के महाना करें खौटन क्लिवांग दीजीै डिचे और जो आम का जो पेश्ट है वो बच्चे के कम से कम एड़ी वाला जो पार्ट है तलवा वाला वहां पे कुछ देर तक रहे आदे घंटे आप रखिए अगर आपके बच्चे को कैसा भी लू लगा है तो देखी वो चुटकियों में ठीक हो जाएगा फ्रेंड्स या चरूर ट्र प्याज आपको लेना है वो प्याज भी बहुत ही कामगर हो तो बच्चपन में मेरे भाई को लू लगा था खुदी मेरी मम्मी उस प्याज को पीस के बच्चे मतलब मेरे भाई को लगा है तो मैंने देखा था इसलिए मतलब यह वीडियो में आप लोगों से के साथ सब के यह नहीं है कि घर में हर चीज अब लेबल हो साथी में यह देखने को मिलता है कि वो हर बार डॉक्टर के यहां भाग करके जाते हैं या फिर बच्चे को कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं तो कमसे कम आप यह तो कर सकते हैं ना तो आप वह सफेद वाला प्याज लीजिए उसक को छोब देना है आप उसको छोब करके किसी चीज से बात दीजिए कि उसका रस पूरी तरीके से बच्चे के यहां सर के तालों में और पैर के तालों में चला जाए उसके बाद फिर आप उसको हटाईए फिर आप उसको वास कर दीजिए धूल दीजिए देखियो किसी भी कितना भी हार वो ठीक हो जांग है आप दिन बर में दो बार ऐसा करिए दो दिन के अंदर आपका बच्चा बिल्कुल स्वैस्त मिस्त तन दूस्त हो जाएगा और आप अब हमने काया कि एक important tips बताने के लिए तो बस यह important tips यह है कि जो चना होता है चना आप देखते हों कि गाउं में बहुत ही जादा मिलता है सब लोग अपने खेतों में बोते हैं उस चने की जो डंठल होती है डंठल मतलब कि चना फर जाता है लेकिन उसका जो पेड़ होता है उस पेड़ को अगर कहीं भी आपको मिले तो आप उसको अपने पास चरूर रखिए गर्मी के सीजन में लू लगने पे बहुत ही फायदे मन्द होता है आप उसको रखिए गर्मी में आपको क्या गन्य की रात में एक बाल्टी पानी में आप चने के डंठल को भीगा दीज जो पानी रहे उससे आप नहा लीजिए अगर आप अपने छोटे बच्चे को डेली पूरे गर्मी भर आप ऐसे नहला रहे हैं बले वह एक बाल्टी नहीं एक मग पानी से भी आप नहला दे रहे हैं तो समझ लीजे पूरी गर्मी बीच जाए कि आपके बच्चे को लू न